हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि भारतीय Railway दिन प्रतिदिन फेयर का जो मतलब जो भी फेयर वगैरह ट्रेन का जो फेयर था, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि करंट बुकिंग जब टिकट निकलता था तो उसमें आपको कुछ पैसा कम लगता था, लेकिन अब आपको करंट बुकिंग भी अगर आप बुकिंग करते हैं तो आपको फेयर उतना ही देना पड़ता है। मतलब कहने का मतलब ये है कि Railway अपने तरफ से कोई भी डिस्काउंट, जैसे कि जो सीनियर सिटीजन कोटो कोटा से जो सीनियर लोगों को मिलता था उन लोगों को नहीं मिल रहा है। करंट बुकिंग में जो लोग टिकट बुकिंग करते थे उनको कुछ डिस्काउंट मिलता था, वो भी नहीं मिल रहा है। दिन प्रतिदिन फेयर इंक्रीज़ हो रहा है, डिक्रीज़ एकदम नहीं हो रहा है। दिन प्रतिदिन नया नया गाड़ी को चलाया जा रहा है, फिर भी फेयर अब जैसे कि आप लोग देख रहे हैं वंदे भारत का किराया क्या है, लेकिन भारतीय Railway अपना टेक्निकल जो भी प्रॉब्लम हो रहा है या भारतीय Railway के नज़र में जो ट्रेनें चलाई जा रही है उन ट्रेनों पर Railway का ध्यान बिल्कुल भी नहीं जा रहा है। आज आप लोग सोचिएगा कि मैं ये सब क्यों बता रहा हूँ। मेरे बताने का रीज़न ये है कि काफ़ी सारे ऐसे पैसेंजर्स हैं जिनको ये असुविधा, ये दिक्कत का सामना एनी टाइम हर वक्त करना पड़ता होगा। जो लोग एनी टाइम बिजनेस पर्पज़ से या पर्सनल घर वर्क के काम से, किसी का कोई डेट कर गया है, किसी को कोई इमरजेंसी पार्टी वगैरह में जाना है, किसी को इमरजेंसी ऑफिशियल काम में जाना है, किसी को मीटिंग में जाना होता है, तो वो बेचारे बहुत बुरी तरह से फंस जाते हैं जिनको एग्ज़ाम में जाना होता है। तो जैसे कि मैं आप लोगों को एक टिकट दिखा रहा हूँ जो कि तत्काल में बुक किया हुआ है, और ये टिकट मैं आज का ही नहीं बता रहा हूँ बल्कि दो दिन पहले का ही बता रहा हूँ, और आज का ही बता रहा हूँ, कल का भी स्टेटस बता दूंगा इस वीडियो में और परसों का भी स्टेटस मैं बता दूंगा। मतलब जैसे कि आज आपका सत्रह तारीख है तो मैं सोलह तारीख, सत्रह तारीख, अट्ठारह तारीख, इन तीन दिनों के बारे में बात करने वाला हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि एक टिकट बुकिंग हुआ है, ठीक है, जैसे कि दिलदार नगर टू हावड़ा तक एक टिकट बुक हुआ है, जो कि गाड़ी का नंबर है one two double three four Vibhuti express. इस ट्रेन के बारे में काफ़ी सारे लोग जानते होंगे, लेकिन आप लोगों को बता दूं कि दूर की ट्रेनें अगर लेट करके आती है वो चलेगा कि हाँ वो बहुत दूर से आती है इसीलिए वो गाड़ी लेट है तो उसको आने में समय लगता है। लेकिन ये जो गाड़ी है काफ़ी दूर से नहीं आ रही है, ये गाड़ी इलाहाबाद मतलब प्रयागराज जंक्शन से हावड़ा के लिए जाती है, ठीक है। ये बहुत पास में है, मतलब लगभग इसका प्रयागराज से हावड़ा तक का सफ़र करने में चौदह से पंद्रह घंटे में ये अपना सफ़र तय कर लेती है। उसी बीच में एक दिलदार नगर स्टेशन आता है जो कि वहाँ से, वहीं से एक पैसेंजर का रिजर्वेशन है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि सत्रह तारीख का इनका बुकिंग है, ठीक है। तो इस ट्रेन को देखिए आप, Railway इतना बड़ा लापरवाही कर रही है कि Railway को डायरेक्ट इस ट्रेन को कैंसिल कर देना चाहिए। तो कैंसिल ना करके बल्कि इसको दस से बीस घंटा, आप खुद बताइए आप सभी लोग कि Railway अगर तीन से चार घंटा बाद अगर कोई ट्रेन का मतलब सिस्टम है कि अगर आप तीन घंटा से ज़्यादा ट्रेन लेट होती है तो फाइल टीडीआर कर देना चाहिए। लेकिन फाइल टीडीआर करके क्या फ़ायदा है, तीन घंटा क्या, यहाँ तो बीस बीस घंटा ट्रेन लेट चल रही है, बीस बीस घंटा। इससे अच्छा क्या है कि ट्रेन को कैंसिल कर देना चाहिए। तो आप लोगों को एक बार लाइव दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे कि आपको वेयर इज़ माई ट्रेन में ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए वेयर इज़ माई ट्रेन में ओपन कर चुका हूँ। इसमें जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि ये प्रयागराज से इस गाड़ी को खुलने का टाइमिंग है तीन बज के चालीस पी एम, मतलब शाम को जो तीन बज के चालीस पी एम होता है उस टाइमिंग में ये गाड़ी खुलने का टाइमिंग है। और मेरा जो बुकिंग है दिलदार नगर जंक्शन से, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि इसका टाइमिंग है सात बज के चौवन मिनट, तो आप यहाँ देख पा रहे हैं आठ बज के पैंतीस पी एम। आप ये मत सोचिए कि गाड़ी एक घंटा डेढ़ घंटा लेट है, आप लोगों को यही लगेगा कि हाँ सात चौवन पी एम का गाड़ी है तो गाड़ी आठ पैंतीस पी एम में आ रही है। ये मत देखिए, ये जो गाड़ी आ रही है सात चौवन पी एम, ये आपका नेक्स्ट डे आ रही है आठ बज के पैंतीस पी एम में, मतलब आज सत्रह तारीख है तो ये अट्ठारह तारीख को आठ बज के पैंतीस पी एम। आप सोचिए गाड़ी चौबीस चौबीस घंटा लेट चल रहा है, लेकिन गाड़ी को कैंसिल नहीं किया जा रहा है। अब आप खुद बताइए कि ये देखिए आप ऊपर में देख पा रहे हैं, जैसे कि आपको दिखा देता हूँ जो कि दिखता है। देखिए गाड़ी बीस घंटा बीस मिनट लेट दिखा रहा है जहाँ से खुलती है, लेकिन जहाँ से पैसेंजर गाड़ी पकड़ेगा वहाँ आप देखिए चौबीस घंटा से ऊपर टाइमिंग ले रहा है। तो आप सभी खुद बताइए कि कौन कस्टमर या कोई पैसेंजर इतना देर तक वेट कर सकता है? बिल्कुल नहीं। जिसको काम होगा, जिसको ऑफिशियली कहीं जाना होगा, कोई किसी को एग्ज़ाम देने जाना होगा, वो बिल्कुल इसका वेट नहीं कर सकता है। और Railway को डायरेक्ट ये ट्रेन को कैंसिल कर देना चाहिए, लेकिन नहीं, Railway फिर भी चला रही है। बाय the way अगर कोई पैसेंजर इस ट्रेन का वेट भी करता है तो आप खुद बताइए कि ये जो आप दिलदार नगर में देख रहे हैं सात बज के चौवन मिनट में जो ट्रेन है वो नेक्स्ट डे आ रही है आठ बज के पैंतीस मिनट। तो आप बताइए नेक्स्ट डे वाले जो लोग हैं वो लोग आएंगे या नहीं आएंगे? तो इसमें क्या होगा कि जो लोग रिजर्वेशन सत्रह तारीख को करवाए हैं, जो लोग अट्ठारह तारीख को रिजर्वेशन कराए हैं, इन दोनों में प्रॉब्लम होगा, इन दोनों को अपना अपना सीट लेने में दिक्कत होगा, क्योंकि सत्रह तारीख वाली ट्रेन अठारह को जा रही है, सोलह तारीख वाला ट्रेन सत्रह को जा रही है। जैसे कि आपको सोलह तारीख वाला ट्रेन दिखा रहे हैं, ये आज का स्टेटस हो गया, ठीक है, ये सत्रह अक्टूबर का हो गया, आपको सोलह तारीख का दिखाता है, ये मतलब यस्टरडे मतलब मंडे देख लीजिए सोलह तारीख दिखा रहा है। ये देखिए, ये देखिए सोलह तारीख वाला ट्रेन आज आपका देख लीजिए नौ बज के बत्तीस पी एम, ठीक है, नौ बज के बत्तीस मिनट। अभी आप टाइमिंग देखिए रात को बज रहा है दस बज के बत्तीस मिनट, ठीक है, नौ बत्तीस का बनारस का टाइमिंग दिखा रहा है। ये आज का नहीं है, ये कल वाला ट्रेन देखिए, कल का ट्रेन का स्टेटस मैं दिखा रहा हूँ, सोलह तारीख वाला आज सत्रह तारीख हो चुका है, फिर भी ट्रेन को कैंसिल नहीं किया गया है, उस ट्रेन को चलाया जा रहा है। मेरा कहने का मतलब ये है कि इसमें आप खुद बताइए कि सोलह तारीख वाला पैसेंजर और सत्रह तारीख वाला पैसेंजर अगर इस ट्रेन में उठता है तो प्रॉब्लम होगा कि नहीं? बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। Railway कैसे मैनेज करेगी, या मैं जिस लोगों का टिकट बुक करके दिया हूँ वो लोग क्या करेंगे? देखिए दिलदार नगर में यहाँ बारह बज के अट्ठारह मिनट में दिखा रहा है, तो हमारा जो पैसेंजर्स है उसका बुकिंग तो सत्रह तारीख का डेट का है, मतलब आज का है, लेकिन ट्रेन क्या आ रही है, कल वाला ट्रेन आज आ रही है। तो जिन लोगों का कल का रिजर्वेशन होगा वो तो इस ट्रेन में उठेंगे ही उठेंगे, प्लस आज का जिसका रिजर्वेशन है वो भी इस ट्रेन में उठेंगे।
आप लोग खुद सोचिए कि दो तीन एक ट्रेन दो बुकिंग, कैसे पैसेंजर में झमेला होगा कि नहीं होगा, Railway कैसे मैनेज करेगी। Railway कुछ मैनेज नहीं करेगी, बल्कि इस ट्रेन में ना टीटी आएंगे ना कुछ नहीं आएगा, बस वही होगा, आपस में पैसेंजर एक दूसरे में झमेला करेंगे। दूसरा नंबर में और एक बात, इसमें एजेंट लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए, क्योंकि तत्काल टिकट जो बुकिंग होता है वो आप कैंसिल नहीं कर सकते हैं, प्रीमियम तत्काल कैंसिल नहीं कर सकते हैं, एचओ या वीआईपी टिकट आप कैंसिल नहीं कर सकते हैं, ये आप सभी को पता होगा। सो दोस्तों, मेरा इस यह वीडियो बनाने का रीज़न ये था कि Railway ये जो कुछ भी कर रही है ये सही नहीं हो रहा है Railway के हिसाब से। Railway को ये सब चीज़ पे ध्यान देना चाहिए। आज ये जो रूट पे हो रहा है ये तो नॉर्मल रूट है, और भी बहुत बड़ा बड़ा रूट होता है जिसमें प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होता है। मैं तो आप लोगों को छोटा मोटा रूट का प्रॉब्लम दिखा रहा हूँ, और भी बहुत सारे ऐसे रूट है जिसमें काफ़ी लोगों को बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ता है। तो सो दोस्तों, मैं यह बात Railway के थ्रू इस जानकारी को बताना चाहता हूँ कि Railway को ये सब चीज़ पे ध्यान देना चाहिए। Railway पैसेंजर्स को कोई सुविधा उपलब्ध नहीं करा पा रही है। सो मैं Railway से यही गुजारिश करता हूँ कि इतना जो प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, नहीं तो आज सत्रह तारीख वाला ट्रेन को कैंसिल ही कर देना चाहिए था, ताकि आज के जो पैसेंजर आए होंगे ट्रेन पकड़ने के लिए उनको क्या पता कि सोलह तारीख वाला ट्रेन आज आ रही है। ऐसा तो कुछ है नहीं, जिससे कि आप लोग लाइव देख ही पा रहे हैं। आप लोगों को मैं दिखा पा रहा हूँ वेयर is my train में कि अभी गाड़ी बनारस दिखा रहा है, इसके बाद काशी पंडित दीनदयाल उपाध्याय कल वाली गाड़ी है, देख लीजिए सोलह तारीख दिखा रहा है, सोलह अक्टूबर, ठीक है, सोलह अक्टूबर मंडे वाला गाड़ी है, आज आपका ट्यूसडे है। तो बस यही बात है, और कोई बात मैं बताना नहीं चाहता हूँ, ठीक है। तो शायद आप लोगों के साथ भी ऐसा कुछ हुआ होगा, ठीक है। मैं I hope, मेरे को ऐसा लगता है कि काफ़ी सारे लोग ऐसे परेशानी का सामना करते हैं और अपना बहुत गुस्सा होते हैं। फ़िलहाल गुस्सा वो किस पे उतार सकते हैं, किसी पे नहीं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। सो I hope कि आप सभी को मेरा यह खबर या जो मेरा जो जानकारी दिया वो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि हमारा अगला वीडियो आप।